जीवन गणित है, साँसें घटती हैं, अनुभव जुड़ते हैं। अलग अलग कोष्ठकों में बंद हम बुनते रहते हैं समीकरण, लगाते रहते हैं गुना भाग, जबकि अंतिम सत्य है शून्य। राधे राधे sharmaji ki kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि भीगे बादाम से ज़्यादा फायदेमंद हैं भीगे चने। Carbohydrate, protein, fibre, calcium, iron और गुड विटामिन्स का अच्छा सोर्स है काले चने। इसे खाने से दिमाग तो तेज होता ही है, ये पाचन शक्ति के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। काले चने का इतिहास बताता है कि ये अकेली ऐसी दाल है जो पिचहत्तर हजार सालों से पृथ्वी पर मौजूद है और इसकी खेती की जा रही है। चने में प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में होता है, जिसकी वजह से ये हेल्थ के लिए बेहद ही फ़ायदेमंद माना जाता है। तो आइए जानते हैं भीगे चने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। नंबर एक, इम्यूनिटी। डाइजेस्टिव सिस्टम मजबूत होगा तो आपकी इम्यूनिटी भी स्ट्रांग होगी। चने में ढेरों विटामिन्स पाए जाते हैं, इसमें फास्फोरस भी पाया जाता है। इसकी सही मात्रा शरीर को बीमार होने से बचाती है। शरीर को बीमारियों से लड़ने की शक्ति मिलती है। रोज़ सुबह दो मुट्ठी भीगे चने खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। नंबर दो, मजबूत पाचन तंत्र। चने में फाइबर की मात्रा बहुत अधिक होती है। जब हम कोई भी ऐसी चीज़ खाते हैं जो बहुत अधिक फाइबर युक्त होती है तो उसे पचाने में शरीर को कोई कष्ट नहीं होता। भीगे चने खाने से हमारा पाचन तंत्र मजबूत होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम क्लियर रहने से कब्ज़, अपच या गैस वगैरह की समस्या नहीं सताती। नंबर तीन, मोटापा। मोटे लोगों को अपनी डाइट में चना शामिल करना चाहिए। रोज़ सुबह भीगे हुए चने खाने से पेट भरा भरा रहेगा। डाइट एक्सपर्ट्स के मुताबिक रोज़ सुबह चने के स्प्राउट खाने से जल्दी भूख नहीं लगती। शाम के स्नैक में भुने हुए चने खाने चाहिए। ये आपकी डाइट को कंप्लीट करते हैं और स्वाद में भी ये अच्छे लगते हैं। नंबर चार, डायबिटीज़। भीगे चने रोज आहार में शामिल करने से डायबिटीज़ की समस्या में आराम मिलता है। चना खाने से शरीर में ब्लड शुगर का लेवल कंट्रोल में रहता है। डॉक्टर्स भी मधुमेह रोगियों को चना खाने की सलाह देते हैं। आयुर्वेद में चने के फायदे बताते हुए इसे मधुमेह मारक भी कहा जाता है। इसका रोजाना सेवन करने से शुगर की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। नंबर पाँच, एक्जिमा में राहत।
शरीर पर काले रंग के चकत्ते पड़ना।
और एक्जिमा की बीमारी में चने बेहद फ़ायदेमंद साबित होते हैं। तीन साल तक चने का लगातार सेवन करने से ये बीमारी पूरी तरह समाप्त हो जाती है। प्राचीन समय में जब कुष्ठ रोग का प्रकोप हुआ करता था तो वैद्य रोगी को काले चने खाने के लिए देते थे। इसके नियमित सेवन से कुष्ठ रोग में लाभ होता था। नंबर छः, गर्भवती महिला के लिए चना फायदेमंद। गर्भ के समय स्त्रियों को उल्टी की समस्या से दो चार होना पड़ता है। उल्टियाँ ज़्यादा हों तो उसका असर बच्चे पर भी पड़ता है, क्योंकि शरीर पर जोर पड़ता है। ऐसी महिला को भुने चने का सत्तू पिलाना फ़ायदेमंद होता है, लेकिन इसका सेवन अधिक नहीं करना चाहिए, ये नुकसानदायक हो सकता है। सत्तू में नींबू मिलाकर पीने से फ़ायदा होता है। तो आपको मैंने सारे फ़ायदे बता दिए हैं। अब आप भी प्रतिदिन जो है सुबह नाश्ते में भीगे हुए चने खाएं, अपने स्वास्थ्य को अच्छा रखें। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।